नमस्कार, मुंबई महानगर के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं हूं ब्रजेश रघुवंशी। आज बात क्रिकेट जगत की। जी हां, क्रिकेट के प्रेमियों को जिस पल का इंतजार था, आखिर वो पल अब नजदीक आ गया है। मतलब आप समझ ही गए होंगे कि हम कहना क्या चाहते हैं। जी हां, आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं। हम क्रिकेट के सबसे बड़े महाकुंभ यानी वनडे world cup की ही बात कर रहे हैं। भारत में होने वाले क्रिकेट के इस महाकुंभ का आईसीसी ने पूरा शेड्यूल जारी कर दिया है। वनडे world cup कब से शुरू होगा, इस महाकुंभ में कितनी टीमें भाग लेंगी, किस मैदान पर कौन सी टीम खेलेगी, सेमीफाइनल और फाइनल कब और कहां होंगे, ये पूरा शेड्यूल आईसीसी ने जारी कर दिया है। तो सबसे पहले आपको बता दें कि भारत में होने वाला एक क्रिकेट का महाकुंभ 5 अक्टूबर से शुरू होगा, जो पूरे 46 दिन चलेगा। इन 46 दिनों में पूरे 48 मैच खेले जाएंगे, जिसका फाइनल मैच 19 नवंबर को अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। इसके लिए एक रिजर्व डे भी रखा गया है, जो 20 नवंबर को रहेगा। इस टूर्नामेंट का शुरुआती मैच 5 अक्टूबर को न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के बीच खेला जाएगा। यह मैच भी अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। वहीं टूर्नामेंट के सेमीफाइनल मुकाबले मुंबई और कोलकाता में होंगे। पहला सेमीफाइनल 15 नवंबर को मुंबई में और दूसरा अगले दिन कोलकाता में खेला जाएगा। दोनों सेमीफाइनल में एक रिजर्व दिन भी होगा। सभी तीन नॉकआउट मैच दिन रात के होंगे। अब आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि आखिर इस world cup का सबसे चर्चित मैच यानी भारत पाकिस्तान के बीच मैच कब और कहां होगा, तो आपकी ये बेचैनी भी हम दूर किए देते हैं। जी हां, टूर्नामेंट का सबसे चर्चित मैच यानी भारत पाकिस्तान मुकाबला 15 अक्टूबर को नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ही होगा। हालांकि भारत के world cup अभियान की शुरुआत ऑस्ट्रेलिया से महामुकाबले के साथ होगी। यह मैच 8 अक्टूबर को चेन्नई में खेला जाएगा। दरअसल इस बार world cup में 10 टीमें भाग ले रही हैं। 2023 वनडे world cup के लिए host Bharat, Pakistan, Bangladesh, Afghanistan, New Zealand, दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड ने सीधे तौर पर क्वालिफाई किया है। अब बाकी दो टीमें क्वालिफायर राउंड से आएंगी। इस तरह पूरी 10 टीमें इस महाकुंभ में हिस्सा लेंगी। अब सबसे जरूरी बात कि आखिर भारत के मैच कब, कहां और किसके साथ होंगे, तो अच्छे से जान लीजिए। जी हां, <clears throat> भारत अपने वनडे world cup अभियान की शुरुआत 8 अक्टूबर को करेगी। इस दिन टीम इंडिया पांच बार की विश्व विजेता ऑस्ट्रेलिया से चेन्नई में भिड़ेगी। वहीं भारतीय टीम अपना दूसरा मैच 11 अक्टूबर को अफगानिस्तान के साथ दिल्ली में खेलेगी। इसके बाद टीम इंडिया अपना तीसरा मैच 15 अक्टूबर को खेलेगी। इस दिन भारत और पाकिस्तान के बीच अहमदाबाद में भिड़ंत होगी। फिर टीम इंडिया 19 अक्टूबर को अपना चौथा मैच बांग्ला बांग्लादेश के साथ पुणे में खेलेगी। वहीं 22 अक्टूबर को धर्मशाला में भारत का मुकाबला न्यूजीलैंड से होगा। इसके बाद 29 अक्टूबर को भारतीय टीम इंग्लैंड के साथ लखनऊ में खेलेगी। फिर टीम इंडिया 2 नवंबर को क्वालिफायर टू के साथ मुंबई में खेलेगी। इसके बाद टीम इंडिया का मुकाबला 5 नवंबर को साउथ अफ्रीका के साथ कोलकाता में होगा। वहीं टीम इंडिया 11 नवंबर को क्वालिफायर वन के साथ बेंगलुरु में भिड़ेगी। तो इस तरह टीम इंडिया world cup का पूरा सफर तय करेगी। अब बात पाकिस्तान की। जी हां, जो पाकिस्तान बार बार अपने पसंद के ग्राउंड पर खेलने के लिए जिद पर करे बैठा था, आखिर उसके मैच कहां, कब और किस ग्राउंड पर होंगे ये भी जान लेते हैं। जी हां, पाकिस्तान अपना पहला मैच 6 अक्टूबर को क्वालिफायर वन के साथ हैदराबाद में खेलेगा। वहीं 12 अक्टूबर पाकिस्तान का मुकाबला क्वालिफायर टू से हैदराबाद में होगा। इसके बाद 15 अक्टूबर पाकिस्तान की टीम भारत के साथ अहमदाबाद में खेलेगी। फिर 20 अक्टूबर को पाकिस्तान का मुकाबला ऑस्ट्रेलिया से बेंगलुरु में होगा। वहीं 30 अक्टूबर अफगानिस्तान से पाकिस्तान का मुकाबला चेन्नई में होगा। फिर 27 अक्टूबर को पाकिस्तान की टीम साउथ अफ्रीका से चेन्नई के मैदान पर भिड़ेगी। इसके बाद 31 अक्टूबर को पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच कोलकाता में मैच खेला जाएगा। फिर 4 नवंबर को पाकिस्तान न्यूजीलैंड से बेंगलुरु में भिड़ेगी। फिर पाकिस्तान का 12 नवंबर को इंग्लैंड से मुकाबला कोलकाता में होगा। इस तरह पाकिस्तान भारतीय पिच पर खेलती नजर आएगी। आपको हमारी ये स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स पर ज़रूर लिखें।